Hey viewers, welcome back to my channel आगया हूँ आप लिएको और नियो बड़े लेकर और आज की सुड़ों मैं आपके साथ एक बहुत ही जबरदस PDF एडिटर शेयर करने वाला हूँ जिसको यूज करके आप लोग अपने डॉकॉमेंट्स को बहुत यह सानी से एडिट कर सकते हैं तो जी हाँ अगर आप लोग भी स्टूड़न हैं या फिर आप लोग एक आफिस में जॉब करते हैं जहां पर आप लोग डॉकॉमेंट्स को यूज करते हैं तो आज मैं आपके साथ एक बहुत ही जबरदस PDF एडिटर शेयर करने वाला हूँ जिसको यूज करके आप लोग भी अपने डॉकॉमेंट्स को एडिट कर सकेंगे तो इसका नाम है PDF Element इसको यूज करके आप बहुत ही सानी से अपने PDF के साथ चैट कर सकते हैं उसको एडिट कर सकते हैं तो आज की सुर्में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मुझूद है वहाँ पर क्लिक करके आप लोग इस वेबसाइट पर आजेंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आजएगा आप लोग को क्या करना है Simply Try It Free के आप्शन पर क्लिक करके इसको डाउनलोड करने डाउनलोड करने के बाद इंस्टाल करने इस्टाल करने के बाद जैसे ही आप लोग इसको ओपन करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजएगा यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर कितने ज़्यादा आप्शन हमारे पास मुझूद है हम इनको एक एक करके चेक करने वाले हैं सबसे पहले आपको यहाँ पर कुइक टूल्स मिल जाते हैं जिसमें आपको Edit PDF का आपशन मिल जाता है PDF Converter मिल जाता है OCR PDF मिल जाता है आप लोग अपने PDF को Summarize भी कर सकते हैं उसके लावा आपको यहाँ पे batch PDF का option भी मिल जाता है अगर हम लोग देखे तो यहाँ पे आप लोग देखे सकते हैं कि नीचे हमें recent file मिल जाती है जो files हमने recent de-edit की होती है वो यहाँ पे हमें show हो जाएंगी उसके लावा left में हमें यहाँ पे open PDF का option मिल जाता है अगर हम लोग देखे हैं कि हम लोग यहाँ पे PDF को किस तरह edit कर सकते हैं simply open PDF के option पे click करके अपने यहाँ पे PDF को add कर लें मैं यहाँ पे अपना यह PDF को add कर लेता हूँ यह हमारे पास यहाँ पे open हो चुकी है इस तरीके से तो यहाँ पे हमें कुछ इस position में show हो चुकी है यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत से options हमारे पास मुझूद है साबसे पहले home का edit का comment का convert का view का organize का tool form और protect के यहाँ पे हमें option देखने को मिल रहे हैं अगर हम लोग right में देखें तो यहाँ पे आपको a system मिल जाता है इसको यूज करके आप लोग अपने PDF के साथ चाहट भी कर सकते हैं तो सबसे पहले हम लोग home से start कर लेते हैं इस पे click करके हम यहाँ से इसके tools को check कर लेते हैं सबसे पहले हमें यहाँ पे zoom in और zoom out मिल जाता है आप लोग यहाँ से अपने PDF को zoom और यहाँ पे zoom out भी कर सकते हैं अगर हम लोग साथ वाले option पे देखें तो यहाँ पे हमें highlighter मिल जाता है इसको use करके आप लोग अपने PDF को यहाँ पे highlight कर सकते हैं वो area select करें जिसको आप लोग यहाँ पर highlight करना चाहते हैं आप लोग चाहें तो यहाँ से color को change भी कर सकते हैं नीचे यहाँ पर opacity का option मुझूद है आप लोग यहाँ से opacity को काम ज़्यादा कर सकते हैं उसके साथ हमारे पास यहाँ पर shapes आ जाती है अगर मैं यहाँ पर arrow को select कर लेता हूँ आप देख सकते हैं उसके बाद आप लोग यहाँ पर बहुत सी shapes मिल जाती हैं आप लोग अपनी मर्जी से उसका पने PDF पर adjust कर सकते हैं next हमारे पास यहाँ पर edit का type आ जाता है अगर इस पर click करें तो आप लोग अपने PDF को बहुत ही सानी से edit भी कर सकेंगे आपको यहाँ पर मिल जाता है edit all को option इस पर click करके आप लोग अपने text को भी edit कर सकते हैं image को edit कर सकते हैं उसके लावा link को भी यहाँ पर edit कर सकते हैं हम यहाँ पर text को select कर देते हैं आप लोग चाहें तो इसको fully customize भी कर सकते हैं आप लोग इसका font चेंज कर सकते हैं बोल्ड कर सकते हैं इसका color change कर सकते हैं उसके लावा आप लोग चाहें तो इसको यहां पर summarize भी कर सकते हैं AI के मदद से यहां पे बहुत से options इसके मुझूद हैं, आप लोग यहां से इसको translate भी कर सकते हैं, इनको हम end में जाकर try करेंगे, AI assistant को, उसके बाद next option हमारे पास add text का है, यहां पे click करके आप लोग अपने text को add कर सकते हैं, किसी भी जगा पे, मैं यहां पे लिख देता हूँ, wondershare, PDF element, आप लोग चाहें तो इसको भी यहां पे customize कर सकते हैं, इसका भी यहां पे font change कर सकते हैं, bold, italic कर सकते हैं, color change कर सकते हैं, next हमारे पास यहां पे add image आजाता है, इसपे click करके आप लोग यहां से image को भी यहां पे add कर सकते हैं, अपने PC से, मैं यहां पे image को add कर देता मैं यहाँ पे watermark को add कर लेता हूँ आप लोग यहाँ पे कुछ भी चाहें write कर सकते हैं मैं यहाँ पे लिख देता हूँ don't use it इसको यहाँ पे paste कर दूँगा आप लोग यहाँ पे scrutette कर सकते हैं उसकी position को change कर सकते हैं clockwise, एंटी clockwise आप लोग चाहें तो यहां से इसका फोंट भी चेंज कर सकते हैं उसके बाद apply के option पर click कर दें तो यह हमारे सामने कुछ इस देगर से शो हो जाएगा अगर next option की बात करें तो वो हमारे पास background है आप लोग यहां से इसके background के colors को भी change कर सकते हैं यहां से जो color आपको choose कर लें आप लोग दोशकते है हमारे background color change हो चुका नेक्स आपको header footer मिल जाता है आप लोग इसको भी try कर सकते हैं नेक्स आगर देखें तो यहाँ पर हमाई पास comment का tab है इसको select करके यहाँ पर इसके कुछ main features है जिस तरह के आप लोगों को यहाँ पर दुबारा से highlighter मिल जाता है आप लोग यहाँ पर pencil का option मिल जाता है marker का option मिल जाता है आप लोग इनको भी यहाँ पर use कर सकते हैं eraser मिल जाता है आप लोग इसको मैंसे यहाँ पर कुछ भी erase कर सकते हैं underline का option मुजूद है आप लोग अपने यहाँ पर किसी भी text को यहाँ पर underline कर सकते हैं strike throw भी मिल जाता है आप लोग इसको भी use कर सकते हैं दुबारा से आप लोग चाहेँ तो यहाँ पर कोई भी text का option मिल जाता है उसके लावा यहाँ पर इसके बहुत से options है अगर हम लोग यहाँ पी आप लोग देख सकते हैं, बहुत से option व्यूद हैं, आप लोग यहाँ पे science stamps अड़ कर सकते हैं, dynamic, digital stamps मिल जाती हैं, आप लोग इस पे click करेंगे तो यहाँ पे आपको यह show हो जाएंगी, इस तरीके से आपको यह stamps मिल जाएंगे, आप लोग देख सकते हैं, आपको लोग यहाँ पे next feature की बात करने तो S Schön nature का आ जाता है आप लोग create की option पर क्लिक करके यहाँ पे signature भी add कर सकते हैं सही nature में आप लोग चाहे तो यहाँ पर image भी add कर सकते हैं, अगर आप लोग फूँद यहाँ पर draw करना चाते हैं तो pencil भी आपको यहां पर मिल जाती है आप लोग यहां पर ड्रा कर सकते हैं ड्रा करने के बाद OK की बटन पर क्लिक करेंगे तो आप लोग यहां पर इसको जहां पर भी चाहें अड़िस्ट कर सकते हैं तो इस तरीके से आप लोग PDF PDF element को यूज़ करके इसमें सीनेचर भी एड़ कर सकते हैं नेक्स्ट आप लोग चाहें तो यहां पर कोई भी अटेच्मेंट को एड़ कर सकते हैं और भी यहां पर बहुत से options मुझूद हैं नेक्स्ट अगर देखें तो यहां पर हमारे पास Convert आ जाता है Convert के टैम में इसके से features हैं जैसे कि आप लोग इसको convert कर सकते हैं अपने PDF को उसके लाव आप लोग इसको create कर सकते हैं आप लोग चाहें तो इसको PDF to word कर सकते हैं Excel कर सकते हैं PowerPoint कर सकते हैं उसके लाव आप लोग यहां से इसको image में भी convert कर सकते हैं text में कर सकते हैं तो मैं यहां से इसको word में convert कर कर देता हूं Word के Option पे क्लिक कर लेते हैं। जिसको यहांसे हम लोग सेफ कर देते न है उसके बाद आप देख सकते हैं। कि इसने हमें यहांपर कह दिया है कि आपको अपना Format Select कर लेना है। क्या आप लोग Word में करना चाहते हैं या फिर आप लोग इस format में चाहते हैं, आप लोग यहां से format को change भी कर सकते हैं, setting आपको मिल जाती हैं, आप लोग यहां से file का name सेलेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद OK को button पर click कर दें तो आप लोग दे सकते हैं कि इसने हमारे PDF को word में convert कर दिया है, next हमें यहां पर view का option मिल जाता है, इस पर click करके आप लोग इसको view भी कर सकते हैं, pages की शकल में आप लोग इसको view कर सकते हैं, आप लोग चाहें तो यहां से इसको actual size मिल जाता है, आप लोग इसको वो भी देख स सकते हैं, fit width में आप लोग इसको कर सकते हैं, full screen में अगर आप लोग इसको scroll करना चाहें तो यहां पर आपको full screen भी मिल जाती है, इस तरीके से आप लोग यहां से अपनी मर्जी से इसको adjust कर सकते हैं, next हमें यहां पर single page view मिल जाता है, two page view मिल जाता है, 3D read made मिल जाता है, तो यहां पर हमारे पास Read का Option है, Rotate का Option आजाता है, आप लोग इसको Clockwise, Anti-Clockwise, Move कर सकते हैं, Next Option हमारे पास Organize आजाता है, इसमें हमें बहुत से Features मिल जाते हैं, आप लोग इसको Organize में जाकर Page में View कर सकते हैं, आप लोग यहां पर Old Page, Even Page, All Page का Option मिल जाता है, आप लोग इसको Rotate, Antic, Clockwise या फिर Clockwise भी कर सकते हैं, आप लोग इसको Delete कर सकते हैं, इसमें भी हमें बहुत से options मिल जाते हैं आप लोगो के यहाँ पे OCR मिल जाता है combine मिल जाता है compare मिल जाता है आप लोगो यहाँ पे चाहें तो OCR भी कर सकते हैं OCR का feature यहाँ पे बहुत भी सबर्दस्त है simply क्या करना है आप लोग इस पे click कर लें यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजेगा आप लोग यहाँ पे OCR option मिल जाते हैं आप लोग इसको select कर सकते हैं देन आप लोग यहाँ पे language को select कर लें इंगलीज, जैपनीज, जर्मन, स्पैनिज, फ्रेंच आप लोग जो भी जाहें यहाँ पे language select कर सकते हैं उस pages range आप लोग select करके apply के option पे click कर देंगे तो यह OCR process start हो जाएगा तो बहुत इसानी से आप लोग यहाँ से OCR का process भी कर सकते हैं next हमारे पास यहाँ पे इसका form view आ जाता है इस पे click करके भी आप लोग यहाँ पे text को add कर सकते हैं और भी option बहुत से आप लोग यहाँ पे form में मिल जाते हैं आप लोग इनको भी review कर सकते हैं उसके बाद protect का option आ जाता है यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे अगर encrypt के option पे click करेंगे आप लोग अपने PDF पे password भी set कर सकते हैं यहाँ पे आप लोग जब password set करेंगे तो उसके बाद जो भी आपके PDF को open करेगा तो आपका PDF यहाँ पे password मांगेगा जब तक आप लोग यहाँ पे password नहीं लगाएंगे तो आपका PDF यहाँ पे open नहीं होगा उसके बाद आप लोगों को यहाँ पर simply इवना password लिक लेना है apply option पर क्लिक कर दे next आप लोगों को यहाँ पर sign document मिल जाता है manage signature के option मिल जाते हैं आप लोग इनको भी try कर सकते हैं अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके last main feature AI assistant की इसको use कर गे, आप लोग अपने PDF के साथ chat भी कर सकते हैं इस पर click कर लेते हैं, यहाँ पर आपको बहुत से options मिल रहे हैं AI chat का option मिल रहा है, AI summarize का option मिल रहा है AI translate, AI grammar check, AI generate का option मिल जाता है आप लोग इनको भी यहाँ पर try कर सकते हैं अगर हम लोग AI chat के option पर click करनें, तो इस पर click कर गे आप लोग chat with PDF भी कर सकते हैं, या पर chat with AI भी कर सकते हैं अगर आप लोग chat with PDF करेंगे, तो आप लोग अपने PDF में से इसको कोई question यहाँ पर पूछ सकते हैं, यह आपको उसका answer दे देगा यहाँ पर हमारे पास एक question है, मैं इसे के पूछ लेता हूँ, आप लोग देख सकते हैं कितनी ही असानी से इसने हमें इसका answer दे दिया है Next, हमारे पास यहाँ पर chat with AI आजाता है, आप लोग AI से भी यहाँ पर कुछ भी पूछ सकते हैं जैसे के मैं यहाँ भी लिखता हूँ, what is solar system उसके बाद अगर आप लोग चाहें तो आप लोग इसको summarize भी कर सकते हैं आप लोग इसको rewrite भी कर सकते हैं, explain कर सकते हैं तो मैं यहाँ पर यह paragraph को paste कर देता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ पर इसको summarize कर दूँगा तो ये हमारे पास summarize होकर आ चुका है आप लोग चाहें तो इसको explain भी कर सकते हैं तो इसी तरीके से आप लोग इसको यहाँ पर AI assistant को use कर सकते हैं next अगर देखा जाएं तो यहाँ पर हमारे पास AI translate आयाता है इसको use करके आप लोग अपने PDF को translate भी कर सकते हैं इसको select करें यहाँ पर अपना language select कर लें आपके PDF की language जो भी होगी उसके बाद आप लोग को language select करनी है जिसमें आप लोग इसको translate करना चाहते हैं मैं यहाँ पर इसको select कर देता हूँ हिंदी को उसके बाद आप लोग translate के option पर क्लिक कर दें तो आप देख सकते हैं कितने ही इसानी से इसने इसको translate कर दिया है तो इसी तरह से आप लोग PDF element को use करके बहुत इसानी से अपने PDF को यहाँ पर edit कर सकते हैं उनके साथ chat कर सकते हैं उनको आप लोग चाहें तो यहाँ पर translate कर सकते हैं तो बहुत ही जवदा software है इसका link आपको इसे वीडियो के description box में मिल रहा होगा वहाँ पर click करके आप लोग इस website पर आजेंगे तो यह थी आज की हवारी वीडियो तो उमीद करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी और इस तांकी वीडियो को हसले करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो को लाइक करें मिलते हैं कौन न्यू वीडियो में तब तक कलिए हुदा हाफिज